नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Samachar kyari और इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है हरियाणा के जिला सोनीपत से। कोरोना का कहर मानो थमने का नाम ही नहीं ले रहा है और सोनीपत जिले में तो कोरोना के संदिग्धों की संख्या बढ़ती ही जा रही है। लगभग सोनीपत में 20 के आंकड़े को छू चुके हैं कोरोना संदिग्धों की संख्या और पूरे हरियाणा की बात करें तो 300 का आंकड़ा पार हो चुका है। ऐसा ही एक मामला जिला सोनीपत में सामने आया। सोनीपत में एक किसान को कोरोना संदिग्ध पाया गया और उसे आइसोलेट कर दिया गया। किसान के साथ साथ उसके परिवार को भी क्वारंटाइन कर दिया गया है। हम आपको बता दें कि किसान अपनी फसल को बेचने के लिए आज़ादपुर मंडी में गए थे। मंडी से लौटने के बाद किसान की रिपोर्ट आई और रिपोर्ट में साफ तौर पर कह दिया गया कि किसान को कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। न जाने किसान ने अपनी फसलों को किन्हें किन्हें बेचा होगा और किस किस स्थान पर हाथ लगाया होगा जिसे छूने से कोरोना बढ़ता जाएगा। ऐसे में प्रशासन के लिए मुसीबत खड़ी हो गई है और जिला सोनीपत में सख्ताई की सख्त ज़रूरत है। किसान के साथ साथ उसके पूरे परिवार को भी आइसोलेट कर दिया गया है और गांव को पूरी तरह से सील कर दिया गया है। गांव के आसपास भी लोगों का आवागमन रोक दिया गया है और पूर्णता से वाहनों का आना जाना भी बंद कर दिया है। ऐसे में सवाल उठता है कि गांव के लोगों को सुविधाएं कैसे पहुंचाई जाएंगी। जी हां, हम आपको बता दें कि जिला प्रशासन की ओर से निर्देश जारी किए गए हैं कि किसी भी व्यक्ति को चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। उन्हें सभी ज़रूरतमंद चीज़ों को उनके घर तक पहुंचाया जाएगा और उनसे भी अपील की गई है कि अपने घरों में रहें, घर से बाहर ना निकलें। अपने आसपास की खबरों से रूबरू रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। Samachar kyari को देखते रहें और लाइक, कमेंट, शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।